बिहार का लाल वैभव सूर्यवंशी इन दिनों पूरे दुनिया में चर्चा का विषय बना हुआ है और मात्र 12 साल दो सौ चौरासी दिन की उसकी उम्र है, यानी कि 13 साल भी अभी पूरे नहीं हुए हैं और उसने महान बल्लेबाज कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अभी तक मात्र 13 साल से भी कम उम्र के इस युवा खिलाड़ी ने 48 शतक लगाए हैं। वहीं इसने तीन डबल सेंचुरी भी मारी है और आगे इस वैभव सूर्यवंशी की कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं, जिसने पूरे बिहार का नाम पूरे देश भर में और पूरे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में रोशन कर दिया है, जिसने सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और मात्र 12 साल दो सौ चौरासी दिन यानी कि 13 साल के कम उम्र में ही ये सब संभव कर दिखाया है। आखिर वो लाल कौन है, आखिर वह कहाँ का रहने वाला है, आखिर उसकी शिक्षा दीक्षा कहाँ हुई, आखिर उसको क्रिकेट के गुर किसने सिखाए, ये तमाम बातें इस तीन से आठ मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। और यकीन मानिए कि जब आपको हम वैभव सूर्यवंशी की पूरी कहानी बताएंगे तब आपको भी बिहार के इस लाल पर गर्व होगा कि जिसने महान बल्लेबाज कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, अड़तालीस शतक लगाए हैं और तीन डबल सेंचुरी अभी तक लगा चुका है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सही हृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल आपकी सफलता तो सब देखते हैं, लेकिन उसके पीछे की संघर्ष की कहानी कोई कोई जान पाता है, आपका संघर्ष हर कोई नहीं देख पाता। लेकिन आज हम वैभव सूर्यवंशी के संघर्ष की कहानी आपको बताने आए हैं, जिसने सचिन तेंदुलकर का विश्व के महानतम बल्लेबाज कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और आपको बताते चले कि दरअसल बीसीसीआई द्वारा पटना में आयोजित ranji trophy में बिहार का प्रतिनिधित्व कर इस वाक्य को सही साबित किया है। महज 12 वर्ष दो सौ चौरासी दिन की उम्र में क्रिकेट के इस क्षेत्र में देश के सबसे प्रतिष्ठित ranji trophy में पदार्पण कर वैभव ने क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर के सबसे कम उम्र में खेलने के रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया है। वैभव सूर्यवंशी की जन्मतिथि यानी कि डेट ऑफ बर्थ 27 मार्च 2011 है, यानी कि 27 मार्च 2011 को पैदा होने वाला वैभव सूर्यवंशी ने सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और यह उपलब्धि इस मायने में और भी बड़ी हो जाती है कि जिस मुंबई में सचिन तेंदुलकर खेला करते थे उसी के विरुद्ध धाकर बल्लेबाज वैभव ने ranji trophy खेलने की शुरुआत की। यह match उनके जीवन के आज तक का सबसे अहम match होगा। वहीं वैभव के पिता संजीव सूर्यवंशी व माता आरती कुमारी अपने पुत्र वैभव की सफलता पर फूले नहीं समा रहे हैं। पिताजी की दिली तमन्ना अपने बेटे को टीम India के साथ खेलते हुए देखने की है। उन्हें पक्का विश्वास है कि इस ranji trophy में जब वह ओपनर बनकर उतरेगा तो अपने बल्लेबाजी का कमाल दिखाएगा। वैसे वैभव पिछले माह अंडर 19 अंतर्राष्ट्रीय त्रिकोणीय सीरीज में बांग्लादेश एवं इंग्लैंड के विरुद्ध प्रतिनिधित्व भी कर चुका है। वैभव बचपन से ही क्रिकेट का दीवाना था। वैभव की इस उपलब्धि पर पूरा प्रखंड, पूरा राज्य आज हर्षित हो रहा है, गर्व महसूस कर रहा है। वहीं बताते चले कि समस्तीपुर के ताजपुर प्रखंड निवासी वैभव शुरू से ही विस्फोटक बल्लेबाज रहा है। वह समस्तीपुर के ताजपुर प्रखंड के रहने वाले हैं। समस्तीपुर में अपने कोच ब्रजेश झा के नेतृत्व में पिछले पाँच सालों तक पटेल मैदान में प्रैक्टिस करता रहा। बीच बीच में वह एक दो दिनों के लिए पटना जाकर वहां के कोच मनीष ओझा का भी मार्गदर्शन लेता रहा। वैभव की सफलता के पीछे उसकी कड़ी मेहनत एवं स्थानीय कोच ब्रजेश झा एवं जैनेक्स पटना के कोच मनीष ओझा के मार्गदर्शन को कम नहीं आंका जा सकता है। आठवीं कक्षा का यह छात्र स्थानीय उच्च विद्यालय में ही पढ़ाई करता है, यानी कि वैभव सूर्यवंशी मात्र आठवीं का छात्र है और वह सरकारी स्कूल में पढ़ाई कर रहा है। बचपन से ही क्रिकेट की दीवानगी के कारण अब तक 48 शतक एवं तीन दोहरा शतक का रिकॉर्ड भी वैभव सूर्यवंशी के नाम है। 2022-23 में जिला स्तर से लेकर राज्य स्तर तक 48 शतक एवं तीन दोहरा शतक बनाने का रिकॉर्ड भी वैभव सूर्यवंशी के नाम पर दर्ज है। वहीं राज्य स्तरीय श्यामल सिन्हा क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी के रूप में भी वैभव सूर्यवंशी का नाम दर्ज हो गया है। समस्तीपुर के पटेल मैदान में नित्य एवं निरंतर घंटों अभ्यास करने वाले वैभव की बल्लेबाजी के मुरीद स्थानीय जूनियर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी अनुकूल राय एवं राज्य सरकार के पदाधिकारी प्रत्यय अमृत भी है। आपको बताते चले कि प्रत्यय अमृत वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं। उनकी एक उपलब्धि वर्तमान सत्र में हुए अंडर 19 बीनू माकन trophy में 99.70 के औसत से बनाए गए 360 रन से भी अधिक है। वैभव के चयन एवं शानदार उपलब्धि पर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी अनुकूल राय के पिता सुधाकर राय, जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारी, बीसीए के पूर्व कोषाध्यक्ष प्रवीण कुमार ने संभावना जताते हुए कहा कि बहुत जल्द ही वैभव भारत के लिए भी खेलेगा। और वैभव सूर्यवंशी जो कि हमारे बिहार के समस्तीपुर जिले के ताजपुर प्रखंड का रहने वाला है, Positive India उनके लिए प्रभु श्री राम से प्रार्थना करता है कि बहुत जल्द वह भारतीय इंडियन क्रिकेट टीम के जर्सी में खेलेंगे, भारतीय क्रिकेट टीम के लिए खेलेंगे और विश्व में भारत का नाम उसी तरीके से रोशन करेंगे जिस तरीके से उन्होंने अपने जिले समस्तीपुर का और अपने राज्य बिहार का नाम रोशन किया है। खैर, माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar या फिर उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को ऐसे खिलाड़ियों को बढ़ावा देना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए, क्योंकि गरीबी के बावजूद और संसाधन विहीन रहने के बावजूद भी इस खिलाड़ी ने जिस प्रकार का विश्व रिकॉर्ड बनाया है और सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को ध्वस्त किया है। आपको बताते चले कि उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav भी क्रिकेटर रह चुके हैं और उन्हें एक क्रिकेटर के नाते भी इस बच्चे की, जो कि अभी आठवीं में पढ़ रहा है, उसकी मदद करनी चाहिए, जो कि मात्र 12 साल दो सौ चौरासी दिन 13 साल से कम उम्र में जो ये कीर्तिमान स्थापित कर सकता है, वो आगे चल करके और क्या-क्या करेगा इसकी सिर्फ संभावना जताई जा सकती है, कल्पना किया जा सकता है। और ये कल्पना में ये साफ-साफ दिख रहा है और भविष्य में साफ-साफ दिख रहा है कि ये खिलाड़ी विश्व में हमारे देश का नाम रोशन करेगा, हमारी भारत भूमि का नाम रोशन करेगा। तो माननीय उप मुख्यमंत्री को इस खिलाड़ी की मदद जरूर करनी चाहिए। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर हर बिहारी तक पहुंचाने का जिम्मेदारी अब आपका है। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।